आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों, अपने all India anganwadi news channel की आज सुबह 10 बजे की खबरों में स्वागत है। बहनों, थोड़ा सा वीडियो आज का ये लेट रहा, लेकिन जानकारी बहुत ही अच्छी लगाई है। तो बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। सबसे पहले तो ये बता दें कि शीतलहर समाप्त हो चुकी है और शीतलहर की समाप्ति के कारण ही अब जो स्कूल कॉलेज हैं उनके समय में पुनः परिवर्तन शुरू हो गए हैं, जिनमें से एक लेटर हम तक पहुंचा है। सुनीता बहन है, अयोध्या जिले से आती हैं, जिन्होंने जानकारी भेजी है। संतोष कुमार राय जी हैं, जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी हैं अयोध्या जिले के। उन्होंने अपने वहां से 31 तारीख को कल ही एक ये कार्यालय से आदेश निकाला है, जिसमें उन्होंने लिखा कि जनपद अयोध्या में अत्यधिक ठंड और शीतलहर के कारण बच्चों की सुरक्षा के दृष्टिगत जिलाधिकारी महोदय अयोध्या के आदेश में दिनांक 21/12/2022 के द्वारा जनपद अयोध्या में कक्षा 1 से 8 तक संचालित समस्त परिषदीय अशासकीय सहायता प्राप्त और यहां पर स्व जो है स्ववित्त पोषित मान्यता प्राप्त स्कूल और विद्यालयों का जो संचालन है वो दिनांक 22/12/2012 से, यहां पर उन्होंने 2012 लिख दिया, 2022 को अग्रिम आदेश तक प्राप्त जो है प्रातः 10 बजे से 3:30 बजे तक किए जाने का निर्णय लिया गया था। तो पहले तो समय में परिवर्तन थे, लेकिन अब जो है यहां पर इसमें हो चुका बदलाव। तो अब बदलाव वाला वर्तमान का सुनिए। वर्तमान वाला हम नीले कलर से कर रहे हैं ताकि आपको समझने में भी आसानी हो जाए। वर्तमान में मौसम अनुकूल होने के कारण, यानी अब मौसम ठीक ठाक है, जिसके कारण जनपद अयोध्या में कक्षा 1 से 8 तक संचालित समस्त परिषदीय अशासकीय सहायता प्राप्त स्ववित्त पोषित मान्यता प्राप्त स्कूल विद्यालय, इनका संचालन सचिव उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद प्रयागराज के द्वारा निर्धारित समयानुसार प्रातः 9 बजे से अपराह्न 3 बजे तक किया जाएगा। आदेश का कड़ाई से अनुपालन सुनिश्चित किया जाए। तो अब जो पहले के समय थे उसी अकॉर्डिंग जो है सेंटर खुला करेंगे अयोध्या में, क्योंकि वहां पर लेटर निकाल दिया। अब धीरे धीरे सभी जिलों से बहनों ऐसे ही लेटर जारी होंगे और काफी जगह आंगनबाड़ी सेंटर में तो डायरेक्ट बच्चों को छुट्टियां ही बोल दी गई थी कि उनकी छुट्टियां रहेंगी, लेकिन सेंटर पता है बहुत से प्राथमिक विद्यालय से जुड़ करके चलते हैं तो उसी टाइम पर खोले जा रहे थे, क्योंकि कार्यकर्ता बहनों को तो पहुंचना था। लेकिन अब यहां पर मौसम अनुकूल है तो अब यहां पर जो भी सर्दियों या इस समय मौजूदा महीनों में सेंटर संचालन का जो समय रहता है तो वही समय पालन किया जाएगा। अब वो अपने अपने जिलों में जैसे जैसे लेटर आपके वहां निकलते जाएंगे वैसे वैसे आप भी करते जाना। और और, और कहीं से अगर कोई लेटर आएगा इस संबंध में संचालन के समय परिवर्तन में तो उसको भी ऑल इंडिया पर लेकर आएंगे। लेकिन अब इस बात का ध्यान रखना कि अब संचालन जो है पहले की तरह होने शुरू हो रहे हैं, क्योंकि अब शीतकाल खत्म हो रहा है। इधर बात करते हैं अगली एक जानकारी की। जागरण में यह खबर प्रकाशित की गई है 21 जनवरी को। जौनपुर में सीडीपीओ की पिटाई की आरोपित आंगनबाड़ी कार्यकर्ता और उनका पुत्र वो गिरफ्तार हो गए हैं। इस बात को लेकर के विवाद हुआ था, तो आइए देखते हैं विवाद किस बारे में था। तो पहली बात तो बता दें कि विकासखंड मुक्तिगंज में सीडीपीओ की पिटाई का मामला इंटरनेट मीडिया पर प्रसारित होने के बाद सक्रिय हुए पुलिस ने आरोपित आंगनबाड़ी कार्यकर्ता और उसके बेटे को गिरफ्तार कर लिया। अब मामले की छानबीन की जा रही है। तो इस मामलों को लेकर के आपको बता दें कि यह एक मैटर था कि जौनपुर के विकासखंड मुक्तिगंज कार्यालय परिसर में सीडीपीओ की पिटाई करने की आरोपित आंगनबाड़ी और उसके पुत्र को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। राशन वितरण को लेकर हुए विवाद में गुरुवार को आंगनबाड़ी कार्यकर्ता के बेटे ने सीडीपीओ के गाल पर जोरदार थप्पड़ जड़ दिया था। मामले को लेकर अफरा तफरी का माहौल हो गया। आप लोगों ने एक वीडियो भी देखा था जिसमें सीडीपीओ को थप्पड़ लगाया गया। अब ऐसे संबंध में ऑल इंडिया ने इसकी घोर निंदा भी की थी, आपको पता भी है, क्योंकि जो भी चीजें होती हैं वो नियम कानून के दायरे में रह करके होनी चाहिए। अगर भ्रष्टाचारी हो रही थी, अगर शोषण था, अगर राशन मिलने में कटौतियां थी या कुछ भी था, या पैसे की मांग थी 2000 की, जो भी था, उसको लेकर के सबूत पेश करने थे डीएम महोदय को और जांच के लिए बोलना था। तमाम टीमें, तमाम चीजें जो है एंटी करप्शन टीमें बनाई जाती, वो किस लिए बनाई जाती हैं, तो और भी जो नियम कायदे उनका फिर पालन होना चाहिए। कोर्ट किस लिए है, संविधान किस लिए है, तो अपने जो अधिकार है उनका पालन करो और जो है नियम के तहत चीजों को करो तो वो अच्छा है। लेकिन यूं सरेआम महिला के ऊपर हाथ उठाना गलत था, इसी की ऑल इंडिया ने घोर निंदा की थी। खैर मामला क्या था उसको समझो। सीडीपीओ रीता सिंह ने केर, जो है केराकत कोतवाली में तहरीर देकर आरोप लगाया कि खाद्यान्न वितरण के दौरान आंगनबाड़ी कार्यकर्ता उनसे बहस करते हुए छीना झपटी करने लगी। इसी दौरान उसके पुत्र ने उनकी पिटाई कर दी। मामले की जानकारी मिलते ही मौके पर पहुंचे मुक्तिगंज पुलिस चौकी प्रभारी एसपी पांडे ने किसी तरह से मामला शांत कराया। इसी दौरान पूरी घटना की वीडियो रिकॉर्डिंग करके किसी ने इंटरनेट मीडिया पर भी प्रसारित की। तो इंटरनेट मीडिया में, सोशल मीडिया में दरअसल प्रसारित है और बहुत ही तेजी के साथ वो वायरल भी मैटर हुआ था। वायरल होने के कारण ऑल इंडिया ने उस मैटर को जो है दिखाया था और चर्चाओं में वो मैटर भी आप लोगों ने देखा होगा। काफी न्यूज चैनल वालों ने, काफी यूट्यूबर्स ने उसको भी पोस्ट किया था। बाकी देख सकते हैं क्या कहती है पुलिस। अपर पुलिस अधीक्षक जो है डॉक्टर संजय कुमार ने बताया कि सीडीपीओ की तहरीर पर सुसंगत धाराओं में मुकदमा दर्ज करके आरोपित आंगनबाड़ी और उसके पुत्र को गिरफ्तार कर लिया गया है। तो इसीलिए कहना है कि कुछ चीजें हैं जो नियम के दायरों में रहकर के आपको करनी चाहिए। अब उनका उल्लंघन होगा तो फिर कार्रवाइयां तो होंगी, जाहिर सी बात है। अखिल भारतीय हिंदू गौरव महासभा के कार्यकर्ताओं ने गाजीपुर में कार्यरत नायब तहसीलदार हिम्मत बहादुर के विवादित बयान पर भड़क गए। लोगों ने मुख्यमंत्री को संबोधित तीन सूत्री मांगों का पत्रक भी एसडीएम ऋषभ पुंडीर को सौंपा है और कार्रवाई की मांग की है। तो ऐसे ऐसे मैटर आप देख रहे हैं आए दिन कहीं ना कहीं से आते जाते हैं और फिलहाल के लिए हम आगे ले चलते हैं। एक खबर और दिखाना चाहेंगे, मध्य प्रदेश के श्योपुर में और मुरैना में वाल्मीकि समाज के बच्चों को जो है छुआछूत का शिकार होना पड़ रहा है। आपको बता दें कि आंगनबाड़ी में एंट्री नहीं मिली है। 18 जनवरी को जागरण में एक एक खबर प्रकाशित की गई। मैं इन शब्दों पर कुछ कहना चाहूंगा कि आज के दौर में भी अगर ये छुआछूत जैसा जो अभिशाप है वो अगर चलेगा हमारे समाज में तो हम सब कैसे आगे बढ़ पाएंगे। जाति वगैरह को लेकर के इस तरह के मामले सामने आना, वो भी ऐसे जो है समय में जब आप देख रहे हैं देश दुनिया कहां तरक्की कर रहा है और अभी भी छुआछूत को लेकर के काफी जगह ऐसे अभिशाप जो है बना हुआ है। मुरैना का यह मामला है, आप देख सकते हैं छुआछूत का अभिशाप आज भी चंबल अंचल के कुछ क्षेत्रों में दिखाई देता है। मध्य प्रदेश के श्योपुर और मुरैना में महिला बाल विकास विभाग के द्वारा संचालित आंगनबाड़ी केंद्र पर वाल्मीकि समाज के बच्चों का तिरस्कार किए जाने की शिकायतें हैं। वाल्मीकि समाज के सैकड़ों बच्चों ने लंबे अरसे से आंगनबाड़ी केंद्र का मुंह नहीं देखा। इन्हें यहां से पोषण आहार भी नहीं मिलता। समाज की प्रसूताओं को गोद भराई भी केंद्रों द्वारा नहीं कराई जाती। बताओ ये कितना गंदा जो है कार्य है कि इस तरह से उनको इन चीजों से अलग रखा जा रहा है। आंगनबाड़ी नहीं जा पाते एक भी बच्चे। श्योपुर जिला मुख्यालय के वार्ड 16 की वाल्मीकि बस्ती में 26 परिवारों में 6 साल तक की उम्र के करीब 100 बच्चे हैं। इनमें से एक भी बच्चा आंगनबाड़ी पर नहीं जाता। मुरैना के वार्ड 24 स्थित उत्तर जो है उत्तमपुरा की वाल्मीकि बस्ती में रहने वाले 34 परिवारों को 6 साल की उम्र के 80 बच्चे हैं, लेकिन एक भी बच्चा आंगनबाड़ी नहीं जाता। और यहां पर तुस्सीपुरा, गोपीनाथ की पुलिया और महापौर बंगले के पास की वाल्मीकि बस्ती के बच्चे भी यह भेदभाव झेल रहे हैं। तो आप सब भाई बहनों का जो ऑल इंडिया के समर्थक हैं, आपका इस मैटर पर क्या कहना है? ऐसी चीजों को लेकर के बेचारे नन्हे मुन्ने बच्चों को वंचित करना ये गलत है। वहां की गर्भवती धात्री महिलाओं को इन जो है चीजों से वंचित करना गलत है, क्योंकि आप सब जानते हो कि सबका खून एक है। बीमारी होती है, कहीं एडमिट होते हैं तो कोई ये नहीं देखता कि फलाने वाले बेड में जो पास में लगा उसमें कौन लेटा है। मान लीजिए आपके पास बहुत पैसा है, आप अपना पर्सनल रूम ले लेते हैं, कल को अगर जगह नहीं है हॉस्पिटल में तो आप क्या करेंगे? तो अब तो आपको जनरल में अगर डाला जा रहा है तो वहां भी आप जो है रहना पड़ेगा अगर रूम खाली नहीं है। मान लो आपके पास फिर भी कुछ हो गया, खुदा ना खास्ता अगर आपको जरूरत पड़ गई ब्लड की तो आप क्या करेंगे? आप चाहेंगे किसी का भी मिल जाए, तो आप समझ रहे हैं ना। और फिर भी ऐसे समाज में जब लोग निचले तबके से भी उठ करके जो है, निचला तबका होता क्या है, मेरी समझ के हिसाब से अगर मैं कहूं तो केवल आर्थिक स्थितियों को मैं समझता हूं, बाकी जाति के हिसाब से मैं निचला तबका नहीं कहता। तो निचला तबका मैं इसीलिए बोलता हूं क्योंकि वहां पर वो उनकी आर्थिक स्थितियां मजबूत नहीं है, इस ऐसे लोगों की मैं बात करता हूं। तो बेचारों को वहां से भी लोग बहुत से पढ़ लिख करके बढ़िया बढ़िया मुकाम हासिल किए हैं, देश के लिए बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्होंने नाम हासिल किए हैं, और फिर भी आप बताओ ऐसे लोगों को अलग रखा जाता है। क्यों? क्योंकि उनकी जाति के आधार पर उनको अलग बांट दिया जाता है।
मेरे हिसाब से ये बहुत ही गंदा है काम है और ऐसा नहीं करना चाहिए। आप किसी भी जाति के हैं तो ये नहीं समझना है कि फलाना छोटी जाति का, जाति से कुछ नहीं होता। मेन चीज है साफ सफाई, उसका रहन सहन, उसका बर्ताव, उसका जो है व्यवहार, उसका चरित्र, ये इंसान को ऊंचा बनाता है। अब आप भले किसी अच्छे जो है जाति में पैदा हो गए हैं, लेकिन आपका चरित्र अच्छा नहीं है, आप साफ नहीं है, तो तो आपका फिर क्या फायदा उस जाति में जन्म लेने का। तो कहने का मतलब आप पैदा किस जाति में हो मैटर ये नहीं करता, आप जो है कैसे हैं, आपका चरित्र कैसा, आपका व्यवहार कैसा है, मायने ये रखता है। और आप देख रहे हैं आज के समाज में भी नन्हे मुन्ने बच्चों को और उनको उनकी जाति के आधार पर जो है बांट करके उनको ऐसे जो है लाभों से अलग रखा जा रहा है, समाज के टुकड़े को अलग फेंका जा रहा है। जिस भी समाज के टुकड़े की तौहीन होती है वो आगे चल करके फिर एक नया जो है यहां पर आंदोलन छेड़ता है, यानी एक नया जो है अपना रास्ता अपनाता है, फिर वो कई ऐसे मैटरों को लेकर के गलत रास्ते भी लोग अपनाते जाते हैं। तो कहने का तात्पर्य है कि किसी के साथ भेदभाव नहीं होना चाहिए, हम सब एक हैं, जो जैसा जिसका स्वभाव है, चरित्र है, उसके आधार पर उसको आप जो करें सो करें, लेकिन ऐसे नहीं कि उनको अलग रखें। श्योपुर में वाल्मीकि बस्ती में रहने वाले जो है मुन्नी बाई ने बताया कि मोहल्ले के पास दो आंगनबाड़ी हैं, हमारे बच्चों को किसी आंगनबाड़ी में प्रवेश नहीं दिया जाता और जाते हैं तो बाहर से ही खाना देकर लौटा दिया जाता है। मुरैना की वाल्मीकि बस्ती में रहने वाली नीतू वाल्मीकि का कहना है कि उनका नवा महीना चल रहा है पर गोद भराई के लिए भी कभी नहीं उनको बुलाया गया। बताओ कितनी ये गलत बातें हैं और ऐसे में आप बताओ आप सब बहनों का क्या कहना है। छुआछूत के शिकार हैं सौ से ज्यादा बच्चे। समाज सेवी विजय धुलिया का कहना है कि यहां 25 घरों में सौ से ज्यादा बच्चे छुआछूत के शिकार यानी शिकार हैं। महिला और बाल विकास विभाग मुरैना के डीपीओ महेंद्र सिंह अम्ब ने कहा कि केंद्र पर हम प्रसूता की पूरी जानकारी रखी जाती है, कब टीका लगता है, कब जांच होती है, परंतु समाज की प्रसूताओं का रिकॉर्ड नहीं मिलता। यह बात संज्ञान में आई है। जहां वाल्मीकि समाज के बच्चे हैं उन सभी आंगनबाड़ी पर हर बच्चे का पोषण आहार, खाना वगैरह जाता है। यह बच्चे केंद्र पर क्यों नहीं आते, पोषण आहार क्यों नहीं मिल रहा, प्रसूताओं को लाभ क्यों नहीं मिल रहा, इसकी जांच कराएंगे। तो आप देख रहे हैं इस तरीके से मैटर सामने आ रहे हैं। अब देखना यह होगा कि आगे इन मामलों में कितनी जल्दी आखिर जांच होती है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं रखते हैं, उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। बहुत ही जल्द मैं फिर एक बार ऑल इंडिया पर आपको दोपहर 12 बजे की खबरों में दोस्तों मिलने वाला हूं। बहुत ही जल्दी आपको लगातार तीन वीडियो जल्द से जल्द मिलने वाले हैं। धन्यवाद।